पहले आपको वांगचुक जी स्वागत करते हैं हम। आसाम में आपका आके महसूस कैसा हो रहा है और उत्तर पूर्वी इलाकों में जैसे पर्यावरण में ज़्यादा बहुत सारा मौसम अभी कम हो रहा है, अरुणाचल में ज़्यादातर बहुत सारे बिग डैम अभी बनने, बनने जा रहा है, अभी भी बन रहा है, और मिसिंग युवा सम्मेलन में आप आके कैसा महसूस किया और आपका जो क्लाइमेट फेस्ट आप, आ, आज कुछ दिन पहले आप, आ, आंदोलन किए थे, आप आपसे जानना चाहेंगे।
जी धन्यवाद। मुझे बहुत खुशी है यहाँ पर जनजातीय जो संस्कृति है <clears throat> उसमें सम्मिलित होने का मुझे अवसर मिला। मैं जब भी ये सोचता हूँ कि भारत की अगर ज्ञान विश्व को पहुँच सकती है, अगर भारत विश्व गुरु हो सकता है तो वो दिल्ली और बम्बई के ज्ञान से नहीं बल्कि भारत की जो मौलिक ज्ञान है जिसे इंडिजिनस नॉलेज सिस्टम्स कहते हैं, वो यहाँ के जनजातीय लोगों में है, जिससे कि हम इस पृथ्वी को और सुंदर बना सकते हैं। मुख्य धारा जिसे मेन स्ट्रीम कहते हैं, बड़े शहरों की सभ्यता, उसने तो हमारे पृथ्वी का विकास से ज़्यादा विनाश कर रखा है। आज पानी पीने लायक नहीं है, हवा सांस लेने लायक नहीं है, और कहते हैं कि बहुत जल्द हमारे ग्लेशियर्स ख़त्म हो जाएंगे, समुद्र तल उठ जाएगा। ये सब मुख्य धारा या मेन स्ट्रीम जिसे कहते हैं, आप कहिएगा डेवलपमेंट, उसके वजह से हो रहा है। तो ऐसे में हमें प्रेरणा लेनी चाहिए भारत के सुदूर प्रदेशों में, जंगलों में, पहाड़ों में रहने वाले जातियों से, जनजातियों से। यही भारत की ज्ञान संपदा है, चाहे वो असम में मिसिंग हो, बोडो हो, या लद्दाख में, लद्दाख के लेह से, कारगिल से लोग हों, इनकी जो संपदा है उसका कद्र होना चाहिए। <coughs> और मैं हाँ हाल ही में लद्दाख के पर्यावरण के संरक्षण के लिए आंदोलन सा कर रहा था। ये सिर्फ लद्दाख के नहीं है बल्कि पूरे हिमालय की है। और यहाँ आप लोग जहाँ जंगलों में, जहाँ नदियों के साथ रहते हैं, प्रकृति के साथ संतुलन में, इस कला को छोटा समझ के, हीन समझ के ख़त्म ना करके हमारे बच्चों में, यहाँ बहुत युवा हैं, आज मैं देख रहा हूँ दस हज़ार के करीब। बहुत ज़रूरी है कि शिक्षा को हम ये साइंस और मैथ्स के परीक्षाओं और डिग्री तक न रखें, बल्कि प्रकृति को अपने में समा कर उसके साथ संतुलन में प्रगति करने को हम एक प्रगति समझें। और यही मैं युवा पीढ़ी को संदेश देना चाहता हूँ कि आप ये लेन देन की जो विद्या है, जीवन, क्या कहेंगे हम, एक तरह से जीवन यापन का, लाइवलीहुड का, पैसे का, इससे उठकर एक, अ, हार्मनी में, संतुलन में जीवन जीने का वो संदेश, अ, सीखें। और ये हमारे पूर्वजों से, खासकर जनजातीय पूर्वजों से मिलता है कि हम थोड़े में ही बहुत खुश रह सकते हैं। बड़े शहरों में तो आप पूरा पहाड़, जंगल, पर्वत, ग्लेशियर खा जाएंगे, फिर भी भूखे रह जाते हैं, और खनन और उद्योग, मगर यहाँ के लोग जिस तरह से थोड़े में खुश रहते हैं, ये सबसे बड़ा ज्ञान है और इसे बचाए रखना चाहिए।
उत्तर पूर्वी इलाके में ज़्यादातर बिग डैम अभी बन रहा है, अरुणाचल में बहुत सारे डैम बनने जा रहा है और अ, अभी मौसम बारिश भी नहीं हो रहा है उत्तर पूर्व में और ज़्यादातर असम के जो अभी अ, इलाकों में अभी क- यहाँ में सुबन, यहाँ जो सुबनसिरी रिवर है उसके नज़दीक ही एक डैम बना है 2000 मेगावाट का। तो उत्तर पूर्व में जितना बड़े बड़े डैम बन रहा है तो उससे अगर कैसे खतरा मन रहेगा उत्तर पूर्व में?
मुझे यहाँ का पूरा ज्ञात तो नहीं है, मगर मैं ये कहूँगा प्रगति ऐसी ना हो, विकास ऐसी ना हो जिसके कारण आजकल में थोड़ी सी खुशी मिले और फिर बरसों पीढ़ियों तक लोगों को पछताना पड़े। हम्म? तो ऐसे परियोजनाएं ना सोचें जो, अम, दो चार दिन की चांदनी फिर अंधेरी रात, और वो अंधेरी रात स्थानीय लोगों को भुगतना पड़े शहरों के कुछ लोगों के सुविधा के लिए। ऐसा ना हो तो अच्छा है। मुझे ज्ञात नहीं है यहाँ के, अ, अ, मुद्दे का, मगर सामान्यतः मैं ये सोचता हूँ जितना हो सके स्थानीय हो, छोटे हों, और हम अपने पहाड़ों और नदियों को, अ, असीमित इच्छाओं को पूरा करने के लिए उसका शोषण न करें, बल्कि इच्छाओं को कम करें। ये मत कहिए पर्वतों में रहने वालों से कि आपकी नदी चाहिए, आपके पहाड़ चाहिए। शहरों में रहने वालों से कहिए कि हम थोड़े में गुजारा करेंगे आपकी तरह, और जो थोड़ा चाहिए वो तो सब दे ही सकते हैं। मुश्किल तब है जब हम, अ, शोषण और लूटपाट करने लग जाते हैं अपने पहाड़ों का, जंगलों का, नदियों का।
आप शिक्षा जो शिक्षा जो आंदोलन आप शुरू किए थे भूटान में भी आपका ये, ये चल रहा है, तो आ, आ, जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी है, नया जो आ, शिक्षा जो प- मतलब आ, का आप लागू कर रहे हैं, तो उसके बारे में आप क्या बता रहे हैं आपका?
मैं नई शिक्षा नीति को बहुत अच्छा समझता हूँ, बहुत अच्छा कदम है, मगर फिर भी हम पश्चिम के बराबर होने के कदम बढ़ा रहे हैं। हम बहुत पिछड़ गए थे। भारत की शिक्षा बहुत, अ, गहरी है, मगर कहीं रास्ता भटक के हम पीछे पड़ गए थे, पीछे रह गए थे। अब हमने कुछ नए, अ, कदम लिए, जैसे अनुभवात्मक, हाँ, एक्सपीरियंशियल लर्निंग वगैरह, तो हम पश्चिम के बराबर हो जाएं इतना ही दिखता है, जो कि अच्छी बात है। मगर भारत की क्षमता है कि इससे और आगे जाकर विश्व गुरु बने, तो वो गुरु फिजिक्स केमिस्ट्री अकेले में नहीं होगी। जैसा मैं कहता हूँ, ये, ये एग्ज़ाम, ये डिग्री, ये फिजिक्स, ये केमिस्ट्री सब हेड दिमागी काम है, जबकि शिक्षा थ्री एच से बनता है। मैं ये कहता हूँ कि हेड, हैंड्स एंड हार्ट। तो हाथों के हुनर को जो, जो कि यहाँ के जनजातीय लोगों में आप देखिए कैसे वो जीवन संभव करते हैं, बहुत ही दुश्वारियों में, परेशानियों में, अपने हाथों की कला से कहीं, अम, ये बैम्बू का जैसे किस तरह से वो काम करते हैं या वीविंग का, इन सब को शिक्षा में सम्मिलित करें और उससे आगे एक सहानुभूति और संवेदनशील हृदय का, जो मैं तीसरा कह रहा था काइंड हार्ट, वो भी हो, तब फिर दुनिया को हम ऐसा कुछ दे सकते हैं। उनके शिक्षा नीति में भी नहीं है वो।
आखिरी सवाल, और धेमाजी में, आसाम में आके आप ये सम्मेलन में आप, आ, भागीदारी हुए, क्या महसूस हुआ यहाँ में आके?
मुझे महसूस ये हुआ कि मुझे बार-बार आना चाहिए।